अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके अपराधी अगर भागने का प्रयास करते हैं या गोली बारी करने के लिए पुलिस से हत्यार चीनते हैं तो मुठवेड पैटर्न होना चाहिए हम आपको बता दें कि असम में मुठवेड की बढ़ती संख्या को लेकर राजनीतिक आरोप प्रत्यारों तेज हो गए हैं राज्ये में हिरासत से भागने का प्रयास कर रहे करीब एक दरजन संदिग उगरवादियों और अपराधियों को हालिया समय में मुठवेड में मार गिराये गया है सर्मा ने सोमार को असम के सभी ठाने के प्रभारियों के साथ पहली आमने सामने की बैठक में कहा अगर कोई आरोपी सर्विस बंदूग छीन कर भागने का प्रयास करता है या भागता है और अगर वह बलातकारी है तो कानून ऐसे लोगों के पैर में गोली मारने की इजाज़त देता है ना कि छाती में उन्हें कहा जब कोई मुझसे पूछता है कि क्या राज्य में मुठवेड का पैटर्न बन गया है तो मैंने कहा कि अगर अपराधी पुलिस हिरासत से भागने का प्रयास करता है तो मुठवेड पैटर्न होना चाहिए सर्मा ने कहा कि आरोपी या अपराधी पहले गोली चलाते हैं या भागने का प्रयास करते हैं तो कानून में पुलिस को गोली चलाने की अनुमती है उन्हें कहा कि सामाने प्रक्रिया में आरोपी पर आरोपत्र दायर किया जाएगा और उसे दंड दिलाये जाएगा लेकिन अगर कोई भागने का प्रयास करता है तो कतई बरदाश्ट नहीं करने का रुख अपनाएंगे। सर्मा ने कहा आपके थाने में हत्या, बलातकार, ड्रक्स, उगाही और अवेध हत्यारों के सभी लंबित मामलों में अगले 6 महीने में आरुपत्र दायर हो जाने चाहिए जैसी भी साहिता की जुरोत हो उसके लिए अपने वरिष्ट अधिकारियों और रेंज के डी आईजी स संपर कीजे, उन्होंने कहा कि अगर फोरेंसिक चांच की रिपोर्ट आने में देर होती है, तो नमूनों को राज्ये के बाहर इस्थित फोरेंसिक प्रयोक्षालाओं में भीजा जा सकता है, सर्मा ने कहा कि इसके लिए देश की 4-5 बड़ी प्रयोक्षालाओं के साथ समझ महिने में एक पुलिस थाने में बलातकार के अधिक्तम 5 मामले होंगे और आरोपत्र 3 पन्नों का होता है, हमें प्रीडिता को अपनी मा, बहन, बेटी जैसा समझ कर आरोपत्र तयार करना चाहिए, मुख्यमंतरी ने कहा कि अगर आरोपत्र जल्दी दायर कर दे जाएं, तो लंबित पुलिस मामलों की संख्या में से 50% मामलों का निप्डारा हो सकता है, उन्होंने कहा कि हर 6 महिने में वह प्रभारी अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे, इसलिए बैठक के दोरान अधिकारियों को मुख्यमंतरी को जांच में हुई प्रगती से अवगत कराना सर्वा ने कहा कि भारती दंड सहींता की धारा 144 के तहट दर्ज जादतर धरना प्रदर्शन के मामलों की फाइलें पुलिस थानों में धूल फाक रही है, उन्होंने कहा धरना प्रदर्शन जैसे मामुली अपरादों के मामले खोल कर रखने का कोई तुक नहीं है, इसी प्र मुख्यमंतरी हिमंत विश्व सर्वा ने गतर विवार को विभिन छेत्रों से जोड़ी 1500 से अधिक मुस्लिम हस्तियों से मुलाकात की और कहा कि वे सभी इस बात पर सहमत थे कि जंसंख्या वृध्धी राज्ये के विकास के लिए खत्रा है, सर्वा ने बैठक के बाद समध अधित उपाय सुझाने के लिए आठ उपसमु बनाई जाएंगे जिनमें सदस्य की रूप में राज्ये के जातिये मुस्लिम समधाय की लोग शामिल होंगे, उन्होंने कहा मैंने 1500 से अधिक बुद्धी जीवियों, लेककों, डॉक्टरों, कलाकारों, इतिहासकारों और प असम के कुछ हिस्सों में जनसंख्या विसफोट राज्ये के विकास के लिए खत्रा उत्पन कर रहा है, सर्मा ने कहा यदि असम भारत के पांच शीर्ष राज्यों में से एक बनना चाहता है, तो हमें अपने जनसंख्या विसफोट को प्रबंदित करना होगा, इस पात पर सभी सहमत होए, उन्होंने यह भी कहा कि सरकार राज्ये के जातिय मुस्लिम समुदाय के लोगों की सदस्ता वाले आठ उपसमुह गठित करेगी, जो समुदाय के विकास पर अगले तीन महिने में रिपोर्ट पेश करेंगे, उन्होंने कहा कि स्वास्थ शिक्षा, कौशल समुदाय से जुड़े हर मुद्दे पर चर्चा करेंगे, रिपोर्ट संकलन के बाद अल्पसमुदाय के लोगों के विकास के लिए एक मसोदा तयार किया जाएगा, उन्होंने कहा हम अगले पांच साल में मसोदे के अनुरूप ही काम करेंगे, उन्होंने कहा कि हर होगा और सरकार की तरफ से एक सदस्य सची होगा, मुख्यवंत्री ने यह भी कहा कि अगले दौर की बैठकों में अल्पसंख्यक समुदाय से संबंदित, राजनीतिक नेता और छात्र संधन भी शामिल होंगे, उन्होंने कहा, अगले कुछ दिनों में मैं प्रवासी मुसल समुदाय के प्रतिनिध्यों ने अल्पसंख्यक कही जाने पर आपती जताई और सरकार से आगरह किया कि उन्हें असम के निवासी कहा जाए, मुख्यमंत्री कारले से जारी विग्यप्ति में बताया गया है कि बैठक में सर्मा ने कहा कि असम सरकार ने बाच्चीत कारिक्रम का एजिन किया ताकि राज्ये में समगर विकास किया जा सके इसमें कहा गया है जातिये मुस्लिम अबादी असम के समाज का अभिनांग है जिन्हें तीवर विकास की जरुत है ताकि समुदाय राज्ये में विकास में बड़ी भूमिका निभा सके और अपनी सांस्कृतिक प झाल झाल